नमस्कार, मैं अनुज तिवारी परीक्षा प्लस के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। MCQs की इस सीरीज़ में आज जो हम टॉपिक कवर करने वाले हैं वो हम पॉलिटी और पॉलिटी में भी जो हम कवर करने वाले हैं वो सांविधिक अधिकारों को, सांविधिक निकायों को कवर करने वाले हैं। अभी तक हमने जो भी टॉपिक्स कवर किए हैं, आप अगर उन्हें नहीं देखें तो प्लीज़ इससे पहले कि आप उन्हीं क्लासेस को देख सकते हैं। कल जो टॉपिक हमने कवर किया था उसमें हमने संवैधानिक अधिकारों को देखा था। संवैधानिक और सांविधिक दोनों में एक प्रकार का अंतर है और मूल अंतर यह है कि संवैधानिक निकाय वह निकाय हैं जिनका उल्लेख संविधान में किया गया है, आर्टिकल्स में उनका प्रावधान है। जैसे कि अगर मैं बात करूं वित्त आयोग की, तो वित्त आयोग का उल्लेख आर्टिकल 280 में किया गया है। मीन्स जो संविधान में किया गया वो संवैधानिक निकाय माने जाते हैं, और जिन्हें अधिनियम के माध्यम से इम्प्लीमेंट किया गया है, लागू किया गया है, संसद के माध्यम से, संसद ने उसे लागू किया है, उन सारे निकायों की अगर मैं बात करूं तो हम उन्हें सांविधिक निकाय कहते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें रही हैं। ठीक, आज के जो टॉपिक में हम देखने वाले हैं, हमने आपको बताया कि सांविधिक और सामने होंगे। ठीक, देखिए हमारा जो अभी यहाँ पे प्रयास चल रहा है कि हम सारे सब्जेक्ट को टॉपिक वाइज एक आपके सामने रखते जाएं। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि एक टॉपिक को हम कवर करने की कोशिश करते हैं और उन एक टॉपिक से रिलेटेड जितने भी टाइप्स के क्वेश्चंस होते हैं वो आप तक पहुंचाने की हम कोशिश करते हैं। ठीक है, सो आज का जो टॉपिक है वो हम पॉलिटी सेशन में कवर करने वाले हैं। आपके सामने रहा आज का ये पहला क्वेश्चन, देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे कहता है, पहला क्वेश्चन आपके सामने पहला क्वेश्चन है कि मानवाधिकार, पहला क्वेश्चन है कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? 1972, 1986, 1993 या 2010। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके सामने है। ठीक, अगर मानवाधिकार की मैं बात करूं तो मानवाधिकार अधिनियम जो लागू किया गया है वो 1993 में किया गया है। ठीक, अभी हम थोड़ा और भी बात करेंगे। अब जब हम देख ही रहे हैं तो हमारा जो पहला ऑप्शन है 1972 में। अगर 1972 की मैं बात करूं तो आपको भी पता होगा कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1972 में लागू, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम लागू किया गया। ठीक, इसी के बाद में मैं अगर बात करूं 1986 में पर्यावरण, 1972 में वन्य जीव, और इसी के बाद अगर आप बात करेंगे तो हमारे यहाँ प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में लाया गया था, इसी के बाद में। ठीक, तो ये चीज़ें थी। 1993 में ही आपका मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम लागू किया गया। ठीक, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम है क्या, ये एक बार आप देख लीजिए, और मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम के माध्यम से किन चीज़ों को लागू किया गया। अगर मैं मानवाधिकार की बात करूं, मानवाधिकार की अगर मैं बात करूं तो मानवाधिकार हमारे यहाँ मूल संविधान में नहीं है। मैंने आपको पहले बताया कि ये सांविधिक निकाय है और SanvidhanSansodhan मतलब संविधान में अधिनियम पारित करके किया गया। कब किया गया? 1993 में किया गया। ठीक, अगर मैं बात करूं, मैंने आपको बताया कि यह एक सांविधिक निकाय है। मानवाधिकार, अगर मैं दिवस की बात करूं तो मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक, मानवाधिकार की अगर मैं नियुक्ति की बात करूं तो इनकी नियुक्ति सदस्य पहले देख लीजिए, इनमें सदस्य कितने हैं। ठीक, अगर मैं इनके सदस्यों की बात करूं तो मानवाधिकार, देखिए जैसे जितने भी आपने संवैधानिक निकाय देखा है उन संवैधानिक निकायों में सबसे बड़ी बात थी कि उनकी नियुक्ति सीधा राष्ट्रपति करता था और राष्ट्रपति स्वेच्छा से नियुक्त करता था। मतलब कि उनकी नियुक्ति करने के लिए सरकार भले ही रिकमेंड करती थी, लेकिन ऐसा माना जाता है कि उनकी नियुक्ति जो करता है वह राष्ट्रपति करता था। ठीक, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है कि यहाँ पे राष्ट्रपति स्वेच्छा से करता है। अगर मैं बात करूँ सदस्यों की नियुक्ति को लेकर के, तो इनकी नियुक्ति के लिए एक समिति का गठन किया जाता है और उन समितियों में 6 सदस्य होते हैं। 6 सदस्यों में कौन कहना एक बार आप देख लीजिएगा, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। आपके प्रधानमंत्री, लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा के अध्यक्ष और विपक्ष नेता। ठीक, ये चीजें। राज्यसभा में भी सभापति और यहाँ भी विपक्ष के नेता। ठीक, ये चीजें। और इसी के साथ ही में अगर आप बात करें तो गृह मंत्री। ठीक, 1 2 3 4 5 और ये 6। ठीक, इन 6 सदस्यों से 6 सदस्यीय समिति का गठन किया जाता है। उन गठन की रिकमेंडेशन के आधार पर राष्ट्रपति मानवाधिकार अध्यक्ष की नियुक्ति करता है। ठीक, इनका अगर मैं इनके कार्यकाल की बात करूं मानवाधिकार के, तो जो इनका कार्यकाल है 5 एवं 70। ठीक, और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष सदस्य होते हैं ये रिटायरमेंट के बाद किसी भी राज्य केंद्र सरकार में फिर पुनर्नियुक्ति के पात्र नहीं रहते हैं। अगर मैं प्रेजेंट टाइम पर बात करूं तो प्रेजेंट टाइम पर जो अध्यक्ष हैं ये अरुण कुमार मिश्रा साहब हैं। अगर मैं बात करूं मानवाधिकार के अध्यक्ष की, मानवाधिकार अध्यक्ष अरुण कुमार मिश्रा। ठीक, अरुण कुमार मिश्रा साहब इस समय प्रेजेंट टाइम पे आपके अध्यक्ष हैं। यहाँ एक सबसे अच्छी बात है कि मानवाधिकार आयोग उन मामलों की जांच करता है जिन मामलों को अभी घटित हुए एक वर्ष से कम का समय हुआ हो, उन्हीं मामलों की मानवाधिकार जांच करता है। ठीक है, तो इतनी चीजें अगर हैं तो मैं ये चीजें हैं तो इतनी चीजें अगर आप याद रखते हैं तो चीजें आपकी कवर हो जाएंगी। इसी के साथ में एक चीज और ध्यान रखिएगा कि इसमें 4 पदेन सदस्य भी होते हैं। ये कौन होते हैं? आपसे कभी कभी पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन मानवाधिकार आयोग के पदेन सदस्य नहीं है। तो यहाँ पे है एक अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला आयोग, ठीक, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला आयोग और एक राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग। ये 4 जो सदस्य अध्यक्ष होते हैं ये इनके पदेन होते हैं। अल्पसंख्यक आयोग, अल्पसंख्यक आयोग। ठीक, ये चीजें आपने देखा, एक क्वेश्चन के माध्यम से इतनी सारी डेटा मैं आप तक डिलीवर कर दिया हूं। इन चीज़ों को आप देख लीजिएगा। उम्मीद करता हूं कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम या मानवाधिकार निकाय से संबंधित चीज़ें आप तक क्लियर होंगी। हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि केंद्रीय सतर्कता आयोग के संबंध में सही कथन का चयन करें या सही विकल्प चुनें। पहला, सीबीसी का गठन संथानम समिति की सिफारिश पर 1964 में किया गया। सीबीसी को संवैधानिक दर्जा 1998 में तथा भारत सरकार का एक या नामित एजेंसी के रूप में अधिकृत है। ठीक, इसके बाद ही में सीबीसी उन शिकायतों की जांच करता है जो शामिल अधिकारियों पर अनुचित या भ्रष्ट आचरण का आरोप हो। एक अध्यक्ष तथा 2 सदस्य होते हैं जो इनका कार्यकाल 4 या 65 वर्ष की आयु तक होता है। ठीक, अगर मैं सीबीसी की बात करूं या केंद्रीय सतर्कता आयोग की बात करूं, ये केंद्रीय सतर्कता है। ठीक, बिल्कुल सही है कि सीबीसी का जो गठन किया गया था यह संथानम समिति के सिफारिशों के आधार पर किया गया था। आपका पहला ऑप्शन सही है। अगर मैं दूसरे की बात करूं तो 1998 में इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया SanvidhanSansodhan के माध्यम से, ये भी आपका सही ऑप्शन है। हालांकि सीबीसी का मेन गठन इसी उद्देश्य से किया गया था कि यह जो भी सरकारी कर्मचारी हैं उन कर्मचारियों पे अगर भ्रष्टाचार के आरोप लगते हैं तो उन आरोपों की जांच करने के लिए सीबीसी का गठन किया गया था। सबसे बड़ी बात है कि इसमें एक अध्यक्ष तथा 2 सदस्य हैं वर्तमान टाइम में। हालांकि इनके अध्यक्ष एवं सदस्यों की संख्याएं समय समय पर घटती बढ़ती रही हैं। ठीक, और इनका जो कार्यकाल है, इनका कार्यकाल 4 या 65 वर्ष का है। ये सारे ऑप्शन सही हैं। देखिए, अगर मैं सीवीसी की बात करूं तो सीवीसी में यहाँ भी जो नियुक्ति होता है राष्ट्रपति एक समिति के गठन के सिफारिश के आधार पर करता है और यहाँ पे जो उस समिति के सदस्य होते हैं प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और लोकसभा में विपक्ष का नेता होता है। मैं एक बार लिख दे रहा हूँ, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और लोकसभा विपक्ष का नेता, इन तीनों के सिफारिश पर राष्ट्रपति सीवीसी के अध्यक्ष की नियुक्ति करता है। और सबसे बड़ी बात है कि अभी जो आपके अध्यक्ष हैं ये सुरेश एन पटेल साहब हैं। सुरेश एन पटेल आपके इस समय सीवीसी के चेयरमैन हैं। ठीक, तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा। मैं एक बार नोट कर देता हूं, सुरेश एन पटेल। ठीक है, ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। सो आपका जो ऑप्शन होगा, आपका ऑप्शन है डी, मतलब सारे ऑप्शन आपके सही हैं। मैं बढ़ता हूं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगर मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो निम्नलिखित में से गलत विकल्पों का आपको चयन करना है। ठीक है, किसका चयन करना है? गलत विकल्प का। पहला है कि सूचना का अधिकार अधिनियम 2009 में पारित किया गया, मुख्य आयुक्त तथा 10 अन्य सदस्यों से मिलकर बना होता है, इनका कार्यकाल 5 वर्ष या 65 वर्ष की आयु तक होता है। ठीक, अगर मैं बात करूं सूचना आयोग की, तो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 में लागू किया गया। ठीक, मतलब आपका पहला ऑप्शन तो गलत हो गया। हालांकि इनके सदस्यों की मैं बात करूं तो इसमें एक सदस्य तथा 10 अन्य सदस्य होते हैं, ये भी आपका ऑप्शन ठीक है। और जो इनका कार्यकाल होता है वो 5 वर्ष की 5 वर्ष तक या 65 वर्ष की आयु तक इनका कार्यकाल का प्रोविजन हमारे यहाँ किया गया है। और सबसे बड़ी बात है कि इनके भी अध्यक्ष सदस्यों की नियुक्ति करने के लिए एक समिति का गठन होता है। उस समिति में 3 सदस्य होते हैं और उन सदस्यों की अगर मैं बात करूं तो उन सदस्यों में आपका प्रधानमंत्री होता है, मैं नोट करता हूं, आपका प्रधानमंत्री होता है, विपक्ष का नेता लोकसभा का, और एक कैबिनेट मंत्री, इन तीनों की समितियों के सिफारिश पर राष्ट्रपति सूचना आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करता है। अगर मैं प्रेजेंट टाइम पे सूचना आयोग के अध्यक्ष की बात करूं तो यहाँ पे जो अभी सूचना आयोग के अध्यक्ष हैं ये यशवर्धन सिन्हा साहब हैं। मैं नोट कर देता हूं। अध्यक्ष की अगर मैं बात करूं, अध्यक्ष यशवर्धन सिन्हा साहब है। ठीक, इन चीज़ों को आप ध्यान दीजिएगा। हालांकि सूचना आयोग में आपको बहुत ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप इतना जानिए कि प्रेजेंट टाइम पे इनका अध्यक्ष कौन है, इतना आप जानिए, इनका कार्यकाल कितना है ये आप जानिए, और इनमें कितने सदस्य हैं और इनका अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है। ठीक, और सबसे बड़ी बात है कि अगर इनके बात करूं हटाने की, तो इनके हटाने के लिए राष्ट्रपति, इनको पदच्युत करने का भी अधिकार राष्ट्रपति के ही पास होता है। ठीक है, इसी के साथ में अगर मैं बात करूं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कहता है, कि नीति आयोग का गठन किस संस्था के स्थान पर किया गया है। ठीक, ये भी आपका काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपसे पूछा जा रहा है। जब से नीति आयोग का गठन हुआ है, कमीशन का बहुत ही चहेता आयोग है। ठीक, नीति आयोग का किस पूर्ववर्ती संस्था का नाम मैं बात करूं, ऑप्शन है आपका क्षेत्रीय परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद, योजना आयोग या राष्ट्रीय विकास परिषद। ठीक, अगर मैं क्षेत्रीय परिषद की बात करूं तो प्रेजेंट टाइम पे 5 क्षेत्रीय परिषद है, 5 क्षेत्रीय परिषद है, और इनका जो अध्यक्ष होता है क्षेत्रीय परिषद का, यह गृह मंत्री होता है। ठीक, ये चीज आप देखिएगा। वहीं पे अगर मैं अंतर्राज्यीय परिषद की बात करूं तो अंतर्राज्यीय परिषद की मैं बात करूं तो अंतर्राज्यीय परिषद बेसिकली हमारे यहाँ ये सहकारी संघवाद को बढ़ावा देने के उद्देश्य से लागू किया गया था। ठीक है, अगर मैं अंतर्राज्यीय परिषद की बात करूं और अंतर्राज्यीय परिषद का जो अध्यक्ष होता है ये प्रधानमंत्री होता है। ठीक है, इसी के साथ ही मैं बात करूं अगर योजना आयोग का पूर्ववर्ती संस्था तो वो है योजना आयोग। योजना आयोग के स्थान पे ही 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया था। सहकारी संघवाद की अवधारणा पर आधारित है। ठीक, पहली चीज ये। और सबसे बड़ी बात है कि ना तो ये संवैधानिक है और ना ही सांविधिक है, मतलब ना इसका संविधान में कोई उल्लेख है और ना ही इसे इम्प्लीमेंट करने के लिए किसी भी प्रकार का कोई बिल या विधेयक पारित किया गया है। ठीक, सो ये चीज़ें आप ध्यान दीजिएगा। इसी के साथ में अगर मैं बात करूं नीति आयोग की, तो नीति आयोग का जो अध्यक्ष होता है नीति आयोग का अध्यक्ष ये आपका प्रधानमंत्री होता है। इसके अगर इसी में एक उपाध्यक्ष भी होता है और उपाध्यक्ष के साथ में यहाँ एक सीईओ भी होते हैं, और सीईओ के साथ में यहाँ इनके जो सदस्य हैं ये सभी राज्यों के सीएम, साथ ही साथ में अगर कोई यूनियन टेरिटरी है वहाँ विधानसभा है तो उनके जो उपराज्यपाल हैं, उपराज्यपाल भी इनके सदस्य होते हैं। साथ ही साथ में 4 पदेन सदस्य और 4 ही पूर्णकालिक सदस्य होते हैं। ठीक, इन चीज़ों पे आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अगर मैं अध्यक्ष की बात करूं तो हमने आपको बताया कि इस समय नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं, नीति आयोग के अध्यक्ष की अगर मैं बात करूं तो आपके नीति आयोग के अध्यक्ष जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। इसी के साथ में अगर मैं नीति आयोग के उपाध्यक्ष की बात करूं तो नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष आपके राजीव कुमार, और अगर मैं सीईओ की बात करूं तो सीईओ आपके प्रेजेंट टाइम पे अमिताभ कांत हैं। ठीक, ये चीज़ें भी आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, इतनी चीज़ों को मैंने आपके यहाँ पे कवर किया है। ठीक, तो आपका जो राइट ऑप्शन है आपका है राइट ऑप्शन सी। ठीक, ये चीज़ें आप इतना जानिएगा कि नीति आयोग क्या है। नीति आयोग सहकारी संघवाद या कॉपरेटिव फेडरलिज्म की अवधारणा पर आधारित है। इसका सबसे प्रमुख कार्य क्या है नीति आयोग का? नीति आयोग का सबसे प्रमुख कार्य है कि केंद्र और राज्य के बीच किस प्रकार से समन्वय स्थापित किया जाए कि सामाजिक आर्थिक गतिविधियों को बेहतर तरीके से लागू किया जा सके। अगर केंद्र सरकार किसी भी योजनाओं का निर्माण करती है तो उनका इम्प्लीमेंट समाज के सबसे लास्ट व्यक्ति तक कैसे पहुंचाया जाए या समाज की परिधि पे सबसे अंतिम व्यक्ति तक किस प्रकार उस योजना का लाभ सुनिश्चित किया जाए, इसके उद्देश्य से जो गठन किया गया था वो आपका नीति आयोग किया गया था। और नीति आयोग इन्हीं अवधारणाओं पर आधारित है कि किस प्रकार से सामाजिक आर्थिक विकास को सुनिश्चित किया जा सके। इसीलिए नीति आयोग को भारत सरकार का थिंक टैंक भी कहा जाता है। ठीक, ये सारी चीज़ें थी। तो मैंने एक अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सीईओ नहीं लिखा है, मैं एक बार लिख देता हूँ। अगर मैं उपाध्यक्ष की बात करूँ तो ये आपके राजीव कुमार हैं, राजीव कुमार, और आपके जो सीईओ हैं ये अमिताभ कांत हैं, अमिताभ कांत हैं। ठीक, इतनी सारी चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सो ये सारी सांविधिक निकाय थे। कल हमने संवैधानिक निकाय को देखा है। मुझे लगता है कि ये दोनों टॉपिक आपके वनडे के एग्जाम से सफिशियंट है। इतने सारे अगर की पॉइंट आप याद कर लेते हैं, नोट कर लेते हैं, तो यकीन मानिए कि ये सारे पॉइंट्स आपके कवर हो जाएंगे। इनके अगर मैं एमसीक्यूज की बात करूं तो यहाँ पे आपको MCQs भी मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, PDF भी आपको अपलोड कर दिया जाएगा। हालांकि PDF पे अभी काम चल रहा है, जैसे ही इनके PDF भी कंप्लीट होते हैं आपको हमारी ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे आपको सारे क्वेश्चंस विथ एक्सप्लेनेशन वो भी आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। और साथ ही साथ में अगर इससे पहले कि आपने क्लासेस नहीं देखी हैं सो वो क्लासेस भी आप देख लें। इसी के पॉलिटी के ही साथ में आपको हिस्ट्री की भी क्लासेस दी जा रही हैं और हिस्ट्री के साथ ही आपको इकोनॉमी की भी क्लासेस दी जा रही हैं। वो भी सारे टॉपिक वाइज हैं। उन टॉपिक से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो विद इन the 20 से 25 मिनट में आपको तक डिलीवर करने की कोशिश की जाती है। ठीक है, सो फिर चलिए आप देखते रहिए, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए जय हिंद।